नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पे। मैं हूं विशाल गहलोत और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Mathematics lover. तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज हम लोग एक्सरसाइज टू ए का क्वेश्चन नंबर सेवनटीन सॉल्व करेंगे। तो आइए हम लोग इसका क्वेश्चन नंबर सेवनटीन सॉल्व करते हैं और इसका DifferentialEquation फाइंड करते हैं। तो जैसा कि क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आप देख रहे हैं, यहाँ पे लिखा हुआ x into cos square y into d x minus y into cos square x into d y equal to zero. तो ये हमारा बेसिकली क्वेश्चन है। तो इसको सॉल्व करते हैं हम लोग। तो सबसे पहले सिंस का साइन देते हुए क्वेश्चन को नोट करते हैं। तो क्वेश्चन हमारा है x cos square y d x minus y cos square x d y equal to zero. इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करते हुए हम लोग यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप में इम्प्लाई जेड का साइन देते हुए यहाँ पर हम लोग लिखते हैं x cos square y d x equal to इस नेगेटिव पार्ट को जो हमारा एल एच एस में है इसको आर एच एस में ले जाएंगे तो पॉजिटिव हो जाएगा। तो पॉजिटिव होगा तो हमारा बन जाएगा पार्ट क्या, y cos square x into d y. अब जैसा कि हर बार हम लोग करते थे एक्स वाले टर्म को डी एक्स वेरिएबल के साथ रखते थे और वाई वाले टर्म को डी वाई वेरिएबल के साथ रखते थे, तो इसी बा-, इस बार भी हम लोग सेम टू सेम वही स्टेप अपनाएंगे। तो जैसे ही उस स्टेप को हम लोग फॉलो करते हैं तो यहाँ पर क्या होता है, एक्स वाले टर्म तो ऑलरेडी है डी एक्स के साथ, लेकिन आर एच एस में हमारा कोस स्क्वायर एक्स है, तो इसको चूंकि मल्टीपल के फॉर्म में है तो ऑब्वियसली इधर आ गया तो डिवाइड के फॉर्म में आ जाएगा। तो मतलब क्या कर सकते हैं इसको हम लोग कोस स्क्वायर एक्स यहाँ पर डी एक्स जो था उसके साथ, सिमिलरली उसी तरह आर एच एस में जो हम लोग जैसे कि एल एच एस में किया वही टर्म अपनाएंगे। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, cos square y d y, ये, ये टर्म बन जाएगा। उसके बाद फिर क्या करेंगे दोस्तों कि हम लोग, मैं इसको एक चेंज करने वाला फॉर्मूला में, फॉर्मूला ये है कि जिस तरह वन बाई कॉस एक्स का होता है सेक एक्स, क्लास टेन में इससे हम लोग ये फॉर्मूला पढ़ते आ रहे हैं, तो उस तरह one divided by cos square x का क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा। तो इसको मैं सेक में कन्वर्ट कर रहा हूँ, सेक स्क्वायर एक्स यहाँ से हो जाएगा और ये डी एक्स। ठीक उस तरह यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, y sec square y d y हो जाएगा। अब यहाँ पे हम लोग करने वाले हैं, अब जो यहाँ पे फॉर्मूला क्या होगा दोस्तों, अब नॉर्मली इसको करेंगे इंटीग्रेट। तो इंटीग्रेट करने के लिए हम लोग सबसे पहले यहाँ पे लिखते हैं क्या, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स। तो जैसे हम लोग दोनों साइड इंटीग्रेट करते हैं तो इंटीग्रेशन का साइन देते हैं, तो लिखते हैं क्या, integration of x sec square x d x equal to integration of y sec square y d y. तो ये दोनों टर्म को इंटीग्रेट करना है, लेकिन इंटीग्रेट कैसे करेंगे दोस्तों, तो हम लोगों ने क्लास ट्वेल्थ में इंटीग्रेशन पढ़ते वक्त हम लोगों ने एक चीज़ को ध्यान रखा था कि इंटीग्रेशन जब इस फॉर्म में दो अलजेब्रिक फॉर्म रहता है तो हम लोग बाई पार्ट का यूज़ करते हैं। तो बाई पार्ट यहाँ पे हम लोग ब्रैकेट में लिख देते हैं क्या, यूजिंग बाई पार्ट्स। तो बाई पार्ट्स का फॉर्मूला जो कि हमारा integration of u into v d u into v का होता है, तो उसी फॉर्मूले को यूज़ करने वाला हूँ मैं। तो उस फॉर्मूले को यूज़ करते हुए हम लोग आईलेट का यूज़ करते हैं। तो आईलेट के बेसिस पे यूज़ करते हैं, तो वैसा ही कुछ इसमें भी है। तो पहले अलजेब्रिक, तो इसमें तो यहाँ पे देखिए पहले फॉर्मूले के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा हमारा। तो आईलेट के बेसिस पे जब हम लोग करते हैं तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पहले, अगर आपके माइंड से स्लिप कर गया होगा तो यहाँ पर साइन करते हुए कि ये जो फॉर्म होता है हमारा, इसमें पहला होता है इन्वर्स ट्रिग्नोमेट्री, उसके बाद फिर ये होता है लॉगरिथमिक फंक्शन, ये होता है अलजेब्रिक फंक्शन, ये होता है ट्रिग्नोमेट्रिक, और उसके बाद अंतिम में हमारा क्या आता है एक्सपोनेंशियल फंक्शन। तो यहाँ पर हमारा क्या है दोस्तों, एक अलजेब्रिक और एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है। तो अलजेब्रिक और ट्रिग्नोमेट्रिक, पहले अलजेब्रिक आता फिर ट्रिग्नोमेट्रिक आता, तो वो फर्स्ट में आता उसको यू मानते हैं और सेकंड में आता उसको वी मानते हैं। तो आईलेट का मतलब कि जो इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का जो फॉर्मूला तो वो क्या होता है दोस्तों, u integration of v d v minus integration of d u by d x, d u by d x of whole integration v d v का यहाँ पर डी एक्स, मतलब इस फॉर्म में होता है। या फिर डी वी रखिए यहाँ पर, या फिर फिर डी एक्स भी रख सकते हैं यहाँ पर, जो वेरिएबल यहाँ पर हम लोग होता है फॉर्मूले के अकॉर्डिंग, तो उसी फॉर्मूले के अकॉर्डिंग यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तों। तो वही बेसिक फार्मूला होता है, तो इसी फॉर्मूले को यूज़ करेंगे हम लोग। तो इसको मानते हैं यू और इसको मानते हैं वी। तो यहाँ पर फॉर्मूले के अकॉर्डिंग जैसे हम लोग चलते हैं तो यू को रखेंगे, वी को डिफरेंट इंटीग्रेट करेंगे, तो यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, sec square x d x, बीच में माइनस का साइन क्योंकि फॉर्मूले में ऐसा होता है। उसके बाद फिर इंटीग्रेशन ऑफ, फिर यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, यू को करते हैं डिफ्रेंशिएट, तो डी क्योंकि वेरिएबल यहाँ पर एक्स एंगल के फॉर्म में इसलिए डी एक्स होगा, d x by d x, उसके बाद फिर होल इंटीग्रेशन ऑफ, फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, sec square x d x of d x. तो ये फर्स्ट पार्ट का एल एच एस वाले टर्म को बाई पार्ट्स में कन्वर्ट किया, उस तरह आर एच एस वाले पार्ट को जब बाई पार्ट्स में कन्वर्ट करेंगे तो कुछ इस तरह का आएगा, जो कि होगा y integration of sec square y d y, उसके बाद माइनस का साइन, फिर integration of d y by d y मतलब कि ब्रैकेट में, फिर integration of sec square y d y of whole d y, ये होता है। तो जैसे इसको इंटीग्रेट करिएगा डायरेक्टली, तो मैं यहाँ पर डायरेक्टली लिखता हूँ क्या होता है एक्स, फिर यहाँ पर क्या होगा दोस्तों टेन एक्स होगा, क्योंकि सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन हम सभी को पता है कि डायरेक्टली फॉर्मूला होता है क्या टेन एक्स, बीच में माइनस का साइन, ठीक उस तरह यहाँ पर टेन एक्स होगा और ये तो कैंसिल हो जाएगा, वन हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या बनेगा दोस्तों tan x into d x equal to, ठीक उस तरह यहाँ पर क्या हो जाएगा वाई टेन वाई, फिर बीच में माइनस का साइन, ठीक उस तरह यहाँ भी क्या होगा integration of tan y into d y, जैसा कि यहाँ पर सिमिलरली हुआ उसी तरह यहाँ पर होगा, ये भी कट जाएगा, d y by d y यहाँ पर होगा।
तो ये कैंसिल होने के बाद सेक स्क्वायर वाई का टेन वाई हो जाएगा, जिस तरह सेक स्क्वायर एक्स का टेन एक्स हो गया था। अब जिस तरह उसके बाद अभी भी इंटीग्रेशन का फॉर्म है इंटीग्रेशन ऑफ टेन एक्स, तो टेन एक्स का कोई प्रॉपर इंटीग्रेशन नहीं होता, लेकिन इसको हम लोगों ने यूज़ किया एक फॉर्मूले के बेसिस पे कि पहले इसमें हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, इसको पुटिंग करते हैं, टेन को साइन बाय कॉस में कन्वर्ट करते हैं, उसके बाद किसी को यू किसी को मतलब पुटिंग करते हैं और उस पुटिंग के प्रोसेस पे हम लोग वन बाई टू ऐसे करने के, के बाद हम लोग को आता है। तो उसका एक डायरेक्ट फॉर्म आता है दोस्तों, मतलब कि ये फॉर्मूला ही होता है, उसको हम लोगों ने निकाला था क्लास ट्वेल्व में, लंबा चौड़ा था, तो मैं डायरेक्टली लिखता हूँ कि फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, minus log of cos x होता है। ये हमारा बेसिक फॉर्मूला होता है टेन एक्स का, integration of tan x d x का, इसको हम लोग क्लास ट्वेल्व में निकाले भी थे। उसके बाद ठीक उसी तरह आर एच एस में वाई टेन वाई का, यहाँ पर भी क्या होगा दोस्तों, minus log of cos y bracket close plus c, तो इंटीग्रेशन ऑफ कांस्टेंट है, कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन ये तो रहेगा ही रहेगा। उसके बाद जैसे ही साइन को हम लोग चेंज करते हैं तो डायरेक्टली क्या लिख सकते हैं, x tan x minus minus plus हो जाएगा, तो यहाँ पर डायरेक्टली लिखते हैं क्या, plus log of cos x equal to, ठीक उस तरह यहाँ पर क्या होगा, y tan y minus minus plus देने के बाद log of cos y plus c, ये टर्म रहेगा। उसके बाद फिर क्या करेंगे दोस्तों कि सारे दो टर्म हमारे आर एच एस में है, चूँकि पॉजिटिव के फॉर्म में है तो इसको एल एच एस में लेके आएंगे। तो जैसे ही एल एच एस के फॉर्म में लेता है तो ये क्या बन जाता है, x tan x plus log of cos x minus y tan y minus log of cos y, ये हो जाता है इक्वल टू जो हमारा कांस्टेंट बच गया था सी। तो यही हमारा फाइनल आंसर है। तो इसको आप आंसर करते हैं। इसके बाद भी अगर आप चाहते हैं आगे बढ़ाना तो लॉग कर को ले सकते हैं कि लॉग इसको, चूँकि यहाँ पर एक्स है कॉस एक्स है, यहाँ पर कॉस एम है, तो करके लॉग का फॉर्मूला के इसको चेंज कर सकते हैं यहाँ पर। तो उसके बाद भी बात एक ही रहेगा दोस्तों, क्योंकि उसके बाद एक स्टेप ही सब अब आगे जा सकते हैं, उसके बाद नहीं जा सकते। तो फाइनली आंसर यही है, बुक में भी आंसर यही सब कर रहा है, इसी वजह से हम लोग यहीं पे इसको रहने देंगे। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का सॉल्यूशन दोस्तों। तो बस दोस्तों फिलहाल वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि मैं आप सभी के लिए ऐसे मैथ के सोशल वीडियो लाता रहता हूँ। अगर आपको किसी तरह का डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में मैसेज जरूर कीजिएगा दोस्तों। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।